अस्सलाम I will tell you about philosophy of Aristotle. तो सबसे पहले हम एरिस्टोटल की बायोग्राफी डिस्कस करेंगे, then उनके बाद उनके बुक्स और फिलोसफीज़ वगैरह को देखेंगे। तो बायोग्राफी में ये है कि एरिस्टोटल जो हैं वो 384 बीसी में पैदा हुए हैं। इनके जो फादर हैं वो रॉयल डॉक्टर थे और जब एरिस्टोटल 17 इयर्स के थे तब इन्होंने प्लेटो की एकेडमी ज्वाइन की थी। इसका मतलब ये है कि जो प्लेटो थे वो एरिस्टोटल के उस्ताद हैं और एरिस्टोटल ने अलेक्जेंडर the great को भी पढ़ाया है, जो कि हिस्ट्री के बहुत बड़े पावरफुल लीडर माने जाते हैं। और एरिस्टोटल जब 62 इयर्स के थे तब इन्होंने वफ़ात पाई थी, यानी 322 बीसी इन ग्रीस। अब आ जाते हैं एरिस्टोटल के बुक्स पे। वैसे तो एरिस्टोटल ने बहुत ज़्यादा बुक्स लिखी हैं जो, लेकिन जो इनकी फ़ेमस बुक्स हैं वो ये टेन हैं जो मैंने यहाँ पे मेंशन की और मैं आपको बताऊंगी कि इन बुक्स में इन्होंने किस चीज़ का ज़िक्र किया है। सबसे पहले जो बुक है वो निकोमेकियन एथिक्स है। इसमें ये एथिक्स के बारे में बताता है और अच्छी ज़िंदगी किस तरह से गुजार सकते हैं, उसके प्रिंसिपल्स क्या हैं, इस इनके बारे में बताता है। और इसमें वर्च्यू, मोरालिटी और हैप्पीनेस कैसे हासिल की जाती है इसका भी ज़िक्र है। और दूसरा बुक्स है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स में ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट्स को बताता है, उसके स्ट्रेंथ्स क्या हैं, उसकी वीकनेसेस क्या हैं, इनका ज़िक्र करता है। तीसरा बुक है मेटाफिज़िक्स। इसमें ये नेचर ऑफ रियलिटी, एग्जिस्टेंस और नेचर ऑफ चेंज को डिस्कस करता है। और चौथा बुक है पोइटिक्स। पोइटिक्स में ये different type of poetry, nature of poetry, drama और स्टोरी टेलिंग पर फोकस करने को कहता है। और पांचवा बुक है फिज़िक्स। फिज़िक्स में ये नेचर वर्ल्ड को जिक्र करता है और different type of topics like motion, space और टाइम को एग्जामिन करता है। और छठा बुक है ऑन the soul. इसमें यह बताता है कि हमारे माइंड और सोल का आपस में क्या कनेक्शन है। फिर सेवन बुक है रिटोरिक। रिटोरिक में art of persuasion and effective communication का जिक्र करता है। और एट नंबर पे है प्योर एनालिटिक्स। प्योर एनालिटिक्स में ये logical reasoning and deductive reasoning का जिक्र करता है कि वो किस तरह से हमारा लॉजिकल सिस्टम बनाती हैं। फिर आ जाता है कैटेगरीज। कैटेगरीज में ये discusses the ways in which things can be classified and categorize। जिस तरह से हम चीज़ों को क्लासीफाई करते हैं कैटेगरीज में, ये इसका जिक्र करता है कैटेगरीज बुक में। अब आ जाते हैं एरिस्टोटल की फ़िलासफ़ी पे। एरिस्टोटल ने सबसे पहले जो फ़िलासफ़ी दी है वो the four causes है। उसमें वो फोर कॉजेज़ का जिक्र करता है, एक मटीरियल कॉज, दूसरा फॉर्मल कॉज और तीसरा एफिशिएंट कॉज, चौथा है फाइनल कॉज। तो पहला कॉज है मटीरियल कॉज। मटीरियल मीन्स के मैटर वगैरह जो है वो, ठीक है, किसी भी टाइप का मटीरियल, चाहे वो लकड़ी हो, लोहा हो, मिट्टी हो, हर चीज़ मैटर से बनी हुई है, जैसे कि हम सब जानते हैं। फॉर एग्जांपल हम डाइनिंग टेबल का मिसाल ले लेते हैं। डाइनिंग टेबल को बनाने के लिए मेनली क्या मटीरियल चाहिए होगा? ऑब्वियसली लकड़ी चाहिए होगी। तो हमें जो लकड़ी चाहिए ये होगा फर्स्ट कॉज, यानी कि मटीरियल।
अब मैटर के बाद दूसरा कोज क्या होगा? फॉर्मल कोज, यानी कि हम जो है उसको क्या फॉर्म देंगे, उसकी शक्ल क्या होगी, तब जाकर उस पर काम शुरू होगा। जब काम शुरू होगा तो उसको हम बोलेंगे efficient cause. Efficient cause means के लेबर, और लेबर जो होता है ह्यूमन का काम होता है। जब ये सारी चीज़ बन जाएगी, डाइनिंग टेबल तैयार होगी, तब हम उसको बोलेंगे कि ये फाइनल कोज है, क्योंकि उसकी जो है शक्ल वगैरह सब कुछ हमने उसको फॉर्म वगैरह दे दिया है। और फाइनल कोज का मतलब ये है कि किसी भी चीज़ को हम पर्पस देंगे। तो डाइनिंग टेबल का पर्पस यही होता है कि हम उस पर कोई चीज़ रखें या वो किसी चीज़ को सहारा देती है, इस तरह से। Theory of mimesis. Mimesis means imitation and imitation means representation. Mimesis की जो जनरल मीनिंग है वो इमिटेशन है, और इमिटेशन की अगर हम जनरली मीनिंग देखें तो इसकी मीनिंग है नकल करना, टू कॉपी। लेकिन अगर हम इसको फ़िलासफ़िकल पर्सपेक्टिव में देखें तो इसकी मीनिंग है रिप्रेजेंटेशन, किसी चीज़ को रिप्रेजेंट करना। बेसिकली ये जो फ़िलासफ़ी है वो प्लेटो ने दी है, लेकिन एरिस्टोटल ने इसको क्रिटिसाइज़ किया है और इस पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया है, ठीक है। और इस फ़िलासफ़ी में प्लेटो कहते हैं कि जो भी फॉर्म्स ऑफ आर्ट्स होती हैं वो इमिटेशन होती हैं। फॉर एग्जांपल आज हम कुछ भी बना रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं या फिर म्यूज़िक क्रिएट कर रहे हैं या फिर स्केच बना रहे हैं या फिर पोइट्री बना रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो है गॉड ने बनाई, हम सिर्फ इसको इमिटेट करें, इसको रिप्रेजेंट करें, हमारे पास कुछ भी अपना ओरिजिनल नहीं है, ठीक है। इस बात पे सोक्रेटिस कहता है कि पोइट्स को कभी सीरियसली नहीं लेना चाहिए और उनकी पोइट्री को भी सीरियसली नहीं लेना चाहिए। अब आ जाते हैं एरिस्टोटल के व्यू पे कि एरिस्टोटल जो है किस तरह से इसको क्रिटिसाइज़ करता है। Aristotle says art is imitation of nature, but it's not just an imitation. It is so many ideas of mathematics, and to give a perfect shape to a poetry we use symmetry. इसका मतलब यह है कि एरिस्टोटल कहते हैं कि आर्ट जो है वो सिर्फ इमिटेशन नहीं है, इसमें बहुत सारे मैथमेटिक्स के आइडियाज़ यूज़ होते हैं और इसको एक परफेक्ट शेप देने के लिए हम सिमेट्री का यूज़ भी करते हैं। अब पहले जो मैंने फॉर्म की मिसाल दी थी डाइनिंग टेबल वाली, उसको अगर आप इस पर रखें तो इसका मतलब यही है कि नेचर जो हो वक्त के साथ चेंज होती रहती है और फाइनल कोज जो होता है वो हमेशा सेम ही रहता है। और ये कहता है कि आर्ट जो है एवर लास्टिंग है, आर्ट कभी ख़त्म नहीं होती। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम शेक्सपियर का कोई सोनेट उठा लें तो वो अभी भी सेम ही है, इसको बहुत सारे मतलब सदियाँ गुज़र गई शायद, लेकिन अभी तक वही चीज़ है, सिमिलर है, चेंज नहीं हुई, ठीक है। और ये एरिस्टोटल जो है वो रिजेक्ट करता है आइडिया ऑफ प्लेटो को। एरिस्टोटल कहता है कि पोइट्स होते हैं वो सच से दूर नहीं होते, रियलिटी से दूर नहीं होते। कहता है कि हिस्ट्री जो लोग बताते हैं वो आपको बताता है कि क्या हो चुका है, लेकिन पोइट जो होते हैं वो आपको फ्यूचर के बारे में बताते हैं। इससे रिलेटेड ये अपने बुक पोइट्री पोइटिक्स में भी कहता है three different ways of poetry in the book of Poetics. सबसे पहले है मीडियम, दूसरा है ऑब्जेक्ट, तीसरा है मोड। ये जो टाइप्स हैं ये हर तरह के आर्ट पे अप्लाई हो सकते हैं। सबसे पहले मीडियम है। मीडियम वो चीज़ होती है जिसके ज़रिए आर्टिस्ट इमिटेट करता है, म्यूज़िक को रिदम के ज़रिए इमिटेट करते हैं इस तरह से। और ऑब्जेक्ट मीन्स के जिस चीज़ को इमिटेट किया जा रहा है उसको ऑब्जेक्ट कहते हैं। और मोड जो है मीन्स किस मोड में आर्टिस्ट बता रहा है, मीन्स कि उसकी स्टेट क्या है, उसकी सिचुएशन क्या है जिसमें वो बता रहा है। मीन्स के नरेशन के ज़रिए बता रहा है या एक्टिंग के ज़रिए बता रहा है, इस तरह से जो चीज़ें होती हैं वो मोड में आ जाती हैं। अब आ जाते हैं वर्चू थ्योरी पे। वर्चू थ्योरी जो है, virtue theory reflects ancient assumption that humans have a fixed nature and essence and that the way we flourish is by adhering to the nature. Virtue theory में ये होता है कि कहता है कि ह्यूमन के पास होती है वो फिक्स नेचर होती है, वो नेचर उनकी कभी चेंज नहीं होती। लेकिन अरिस्टोटल इस पर करता है, कहता है कि इंसान की जो नेचर होती है वो हम खुद बनाते हैं, वो कभी भी फिक्स नहीं होती। In the same way that acorns are built with the desire to become a oak tree. फिर ये ओक ट्री का मिसाल देता है। What exactly does it mean to be virtuous? Aristotle said that having virtue means doing the right thing at the right time, in the right way, in the right amount and toward the right people. Means कि हम जो भी सही करते हैं वो हमें एक वर्चुअस बंदे को सिंबलाइज करता है। उसके बाद जनरल इन्फॉर्मेशन पे देख लेते हैं। जनरल इन्फॉर्मेशन में यह है कि अरिस्टोटल जो हैं वो पॉलिटिकल फिलोसोफर है, क्योंकि इन्होंने बुक ऑफ पॉलिटिक्स भी तो लिखा है। He said truth is objective. ये कहता है कि जो तुम्हारा सच है वो मेरा भी सच है, लेकिन बाद में जो है फ्रेडरिक नीत्शे आता है, इसको क्रिटिसाइज़ करता है कि ट्रुथ is subjective, जो तुम्हारा सच है वो तुम्हारा सच है, मेरा सच मेरा सच है। फिर he gave the concept of telos. Telos means के हमारी लाइफ का पर्पस क्या है, गुड का पर्पस क्या है, गॉड का पर्पस क्या है। अगर हम इस चीज़ को समझ लें तो हम एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। फिर he question who created who, ये इस पर क्वेश्चन करता है कि खुदा ने इंसानों को बनाया है या फिर इंसानों ने खुदा को बनाया है।